Hello friends, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे से होंगे। तो एक बार फिर कुछ न्यू और अलग से टिप्स लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा हमारी वीडियो। तो चलिए देख लेते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि हम अपने घर पे जो कॉलगेट वगैरह यूज़ करते हैं या फिर कोई स्क्रब यूज़ करते हैं, कोई भी क्रीम वगैरह, तो आपने देखा ही होगा जब वो लास्ट तक ख़त्म होती है ना, तो इस तरीके से फिर हम उसे पूरी तरह से यूज़ नहीं कर पाते हैं। काफ़ी सारा प्रोडक्ट इसके अंदर लगा ही रह जाता है और हम इसे हाथों से चाहे जितना दबा दबा कर निकाल लेना, पर फिर भी इसमें प्रोडक्ट पूरी तरह से यूज़ नहीं होता है, हम फेंक देते हैं इसे। तो आपको फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। देखिए आज मैं आपको एक टिप शेयर कर रही हूँ किस तरीके से आपका प्रोडक्ट बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि महंगाई का इतना दौर है और हम इस तरीके से अगर अपने रुपए बर्बाद करेंगे तो सारा ही बजट हमारा ख़राब हो जाता है महीने का। तो चलिए देख लेते हैं ये टिप। इस तरीके से जो क्लिप होती है ना, जो हम पैक को सील, पैकेट वगैरह को सील करने के लिए यूज़ करते हैं, आपको वो क्लिप यहाँ पे यूज़ करनी है। और इस तरीके को आपको लास्ट का जो कॉर्नर होता है ना, वहाँ पर लगाना है। और देखिए इस तरीके से इसे लगाने के बाद एक बार हम लगा लेंगे ना इसे, फिर हाथों से धीरे धीरे इस तरह से इसको हम खिसका लेंगे। इसमें जितना भी प्रोडक्ट होगा आपको देख रहे होंगे ऊपर इकट्ठा होता जाएगा। मैं आपको यहाँ किनार दिखा रही हूँ कि आपको समझ में आए कि इसमें देखिए बिल्कुल भी प्रोडक्ट नीचे रखा लगा नहीं रह गया है, जो इनकी साइड में लगा रह जाता है ना पैकेट के ऊपर, तो वो बिल्कुल नहीं लगा रह जाएगा। इस तरीके से आप इसका पूरा प्रोडक्ट इकट्ठा कर लीजिए और फिर आप इसको यूज़ कीजिए। अगर आप इस तरीके से अपने कॉलगेट या क्रीम वगैरह होती है, स्क्रब जो यूज़ करते हैं, उसमें ये टिप यूज़ करके देखेंगे ना तो आपको देखेंगे कि कितने सारे आप अपने रुपए वेस्ट होने से बचा सकते हैं और पूरा प्रोडक्ट इसका यूज़ कर सकते हैं। फिर ही आप इसको फेंकिएगा। इस तरीके से सारा प्रोडक्ट इकट्ठा करने के बाद आप उसको यूज़ कर लीजिए, फिर ही आप इसको फेंकिएगा। वैसे भी आजकल हर सामान इतना महंगा आता है ना कि अगर हम इसको इस तरीके से फेंक देंगे तो हमारे काफ़ी सारे रुपए वेस्ट हो जाते हैं। तो आप भी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगर टिप अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है और प्याज को मैंने सबसे पहले इसको छील दिया है। अभी हम इसका क्या करने वाले हैं वो तो आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, प्याज को सबसे पहले ऐसे दो पीस में काट लिया है, फिर इसके एक पीस में से दो पीस और कर लिए है। फिर सुई धागा लेना है हमें इस तरीके से, और जो हमने छोटे छोटे स्लाइस करे हैं ना प्याज के टुकड़े, उसको हम सुई धागे में इस तरह से डाल के हम सिल लेंगे। अभी आप सोच रहे होंगे कि सुई धागे में प्याज को डाल के क्या करेंगे, क्या करेंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगी। पहले हम इसको सिल लेते हैं। चैनल पे अगर नए हैं आप तो उसके पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ऐसे ही यूज़फुल वीडियो देखने के लिए, और वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इस तरीके से हमने एक प्याज के पहले बीच में से दो टुकड़े कर लिए, फिर उसके स्लाइस हमने इस तरीके से अलग कर देना है और इसे धागे में हमें इस तरीके से लगा लेना है, जिस तरीके से हम फूल वगैरह लगाते हैं ना उसी तरीके से। अभी हम एक्स्ट्रा जो धागा है उसको काट कर अलग कर देंगे।
अभी हम इसका क्या करने वाले हैं, चलिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। अभी आप इसको अपनी kitchen में इस तरीके से कहीं पर भी हैंग करके ज़रूर रखिएगा। क्या होता है ना, kitchen में हम अक्सर खाना वगैरह बनाते रहते हैं और जब वहाँ पे छिपकली वगैरह आती हैं तो वो हमारे लिए काफ़ी डेंजर होती हैं कि कहीं वो खाने वगैरह में गिर ना जाए। तो इसलिए हमें kitchen में थोड़ा सेफ्टी रखना ज़रूरी होता है छिपकली वगैरह से, क्योंकि प्याज का जो स्मेल होता है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और जब आप इस तरीके से उसे kitchen में लटका के रखेंगे ना तो क्या होता है, इसकी स्मेल से छिपकली वगैरह बर्तनों के पास बिल्कुल भी नहीं आएंगी। kitchen में जहाँ खाना रखा हो तो वहाँ बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो बहुत ही यूज़फुल टिप है, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड, पहले के टाइम में जो हमारे दादी नानी के जो नुस्खे होते थे बहुत ही काम आते थे और अब जैसे जैसे हम फ्यूचर में आते जा रहे हैं ना, ये सारी चीज़ों को भूलते ही जा रहे हैं, लेकिन ये चीज़ें आज भी बहुत कारगर होती हैं। अब आज मैं आपको एक पानी से लेके बहुत ही अच्छे एक टिप शेयर कर रही हूँ, जिस तरीके से हमारे गले में कोई भी इन्फेक्शन वगैरह हो जाता है ना, दर्द वगैरह होता है ना, तो पहले टाइम में हमारी दादी वगैरह क्या करती थी, वो कहती थी सुबह सुबह बिना मुंह को धोए आप उठिए सूरज निकलने से पहले और पानी लीजिए एक गिलास, और पानी को आपको इस तरीके से पाँच बार या सात बार आपको काटना है चाकू से। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मैं इसे कर रही हूँ। तो ये प्रोसेस आपको सुबह उठते साथ ही करनी है, सूरज निकलने से पहले। सूरज निकले उसके पहले आप उठ जाइए, गिलास में गिलास पानी लीजिए, मुंह धोने के पहले ही तो आपको ये प्रोसेस करनी है। इससे क्या होता है, गले में जो दर्द वगैरह हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, उससे तुरंत ही आराम मिल जाता है। तो पहले टाइम में ये चीज़ें बहुत ही काम करती थी और आज भी करती हैं, तो आपके साथ भी कभी ऐसा हो तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड, जैसे कि हम लोग पानी में अक्सर ही काम करते रहते हैं, तो आपने देखा होगा कि हमारे पैरों की जो एड़ियाँ होती हैं उनकी कंडीशन कितनी बुरी हो जाती है और ये देखने में बहुत बुरी लगती है और दर्द भी बहुत ज़्यादा होती हैं कभी-कभी। तो इसके लिए मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छा टिप शेयर कर रही हूँ कि आपकी ये प्रॉब्लम पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, चलिए हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने एक बर्तन लिया है, गैस चालू करा है और उस पर रख दिया है एक बर्तन, और इसमें हमने डाला है एक चम्मच सरसों का तेल। आपको यहाँ पे सरसों वाला ही तेल यूज़ करनी है और कोई सा तेल यूज़ नहीं करना है यहाँ पर। तो सबसे पहले मैंने वहाँ पे गर्म करने के लिए उसे रख दिया है। जब तक ये गर्म हो रहा है तो वहाँ पे हम दूसरा देख लेते हैं और हमें क्या लेना है। तो इस तरीके से जैसे कि हम बर्थडे केक वगैरह काटते हैं तो इस तरीके से कैंडल वगैरह हमारे घर में काफ़ी सारी बची जाती हैं। तो छोटी-छोटी सी जो बचती हैं हम उन्हें फेंक देते हैं, पर आप इसे फेंकिए मत। तो आप इसको कलेक्ट करके रख लीजिए और इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तेल गरम होने पे हमने जो आपको कैंडल दिखाई थी वो सारी हमने इसमें डाल दी है। वीडियो स्किप हो चुका है थोड़ा सा, मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी। तो यहाँ पे मैंने सारी कैंडल डाल ली है और वो ये अच्छी से गर्म तेल हो चुका था तो गैस को बंद करके हमने इसमें डाल दिया और अच्छे से मेल्ट हो चुकी है इसी के अंदर। और जो उसमें बाती वगैरह थी ना मोमबत्ती की, वो सारी हमने निकाल दी है।
और ठंडा होने पे कुछ तरीके से ये हो जाएगा, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। इसको हमने पहले अच्छे से ठंडा हो जाने देना है और फिर इस तरीके से हम इसको निकाल कर किसी भी एक कंटेनर में स्टोर करके रख लेंगे। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इसका टेक्सचर हो गया है, क्रीम के जैसा होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से। तो अभी आपको इसको कैसे यूज़ करना है, पहले आप किसी भी एक कंटेनर में इस तरीके से इसे स्टोर करके रख लीजिए। इसे आप आराम से महीने दो महीने तक यूज़ कर सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होता है, लेकिन ये बिल्कुल दवाई से भी ज़्यादा अच्छे से काम करता है, बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। अभी मैंने इसको अच्छे से सेट कर लिया है। उसको आपको लगाना है रात के टाइम सोते समय, सोते समय ही आपको यूज़ करना है, क्योंकि क्या होता है ना, दिन में थोड़ा सा अगर हम इसे यूज़ करेंगे तो सारा मतलब फ़र्श वगैरह पे जब हम चलते रहते हैं ना, तो वहाँ पे भी ये थोड़ा सा दिक्कत होगी, इसलिए आप रात को सोते समय ही आपको यूज़ करना है। आपकी जो भी एड़ियाँ वगैरह फटी हुई हैं, जहाँ पे भी दरारें नज़र आ रही हैं या रूखापन बहुत ज़्यादा सूखी सूखी इसकी नज़र आ रही है ना एड़ियों की, तो वहाँ पे आपको सोते समय रात में इस तरीके से हल्के हाथों से लेना है हल्का सा, और फिर इस तरीके से इसे मसाज कर लेनी है। बहुत ही अच्छे से काम करता है, आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। दो से तीन दिन में ही आपको उसका फ़र्क नज़र ज़रूर आएगा। मेरे साथ तो ये बहुत ही अच्छा काम करता है, इसलिए मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर किया है। रात में जब आप सोने के लिए बेड पे जाए तो तब आप उसको लगा लीजिए। आप चाहे तो उसे सॉक्स से भी कवर कर सकते हैं, कि मतलब काफ़ी लोगों को ये होता है ना कि बिस्तर वगैरह में ऑयल वगैरह ना लग जाए या ख़राब बेडशीट वगैरह ख़राब ना हो, तो उसके लिए आप सॉक्स कवर कर सकते हैं। वैसे इतना ज़्यादा ऑयली वगैरह होता नहीं है ये, तो आप इसको दो तीन दिन यूज़ करके देखिए और दो तीन दिन में ही आपको फ़र्क नज़र आएगा। आपकी जो हार्ड स्किन हो रही है या जो फटी हुई एड़ियाँ हैं बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी और सारे क्रैक्स भर जाएंगे। आप ट्राई करके ज़रूर देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो करते हैं यहीं पे। एंड वीडियो ज़रा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलते रहे आपके लिए यूँ ही वीडियो बनाने का। एक हाउस वाइफ के लिए बहुत ही मुश्किल होता है अपने लिए टाइम निकाल के ये सब करने के लिए, तो प्लीज़ मोटिवेशन ज़रूर करते रहें।